साथियों, नमस्कार, आभार, अभिनंदन और जोहार। तमाम देशवासियों को अस्सलाम वालेकुम, माह रमज़ान मुबारक हो। बैठिए सर। हमारे जितेंद्र भैया रोहतास जिला के अंतर्गत अवस्थित सासाराम से आए हुए हैं और हमारे अजय भैया ये भी रोहतास जिला के अंतर्गत अवस्थित सासाराम, शायद गांव का क्या नाम बताए थे?
चनकी।
चनकी गांव और बघला थाना से आए हुए हैं, हैं?
थाना। बघैला थाना। बघैला थाना।
बघेला थाना से आए हुए हैं। और आपका सर?
रोतमा।
रोतुआ गांव से आए हुए हैं। तो बैठिए, कल से ही हमको दोनों भैया ने मिल करके बताया कि मुबारक जी बिच्छू के बारे में कुछ कारगर चीज बताइए। गांव घर में बहुत सारे बिच्छू निकलते हैं, लोग इसे मार देते हैं और कुछ को तो काट ही लेते हैं, यानी डंक ही मार देते हैं। तो साथियों, चेहरे की चमक और घर की ऊंचाइयों पर मत जाना। घर के बुजुर्ग अगर मुस्कुराते मिले तो समझ लेना कि आसियाना अमीरों का है। यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है साथियों। कल लेट नाइट हमने एक Scorpion बिच्छू रेस्क्यू किया है। देखिए इसके अंदर में बिच्छू रखा हुआ है। साथियों, हमारी एक बात हमेशा याद रखना, इस जमाने में तुम्हें गैरों से नहीं अपने पास रहने वालों से सावधान रहना चाहिए। तो यही है Scorpion, हिंदी में हम लोग बिच्छू बोलते हैं। बिच्छू एक ऐसा प्राणी है जिसके नाम से लोगों के अंदर भय हो जाता है, खौफ हो जाता है। देखिए ये धीरे धीरे रेंग रहा है और हम चाहेंगे कि अजय भैया जो हैं वो बिच्छू को एक टेंटू का रूप में ले लें। टेंटू जैसे देखिएगा ना, अभी बहुत सारे यूथ लोग क्या करते हैं, टेंटू लगा लेते हैं। जब तक नहीं बिच्छू का आगे दबाव डालिएगा तब तक ये काटता भी नहीं है, डंक भी नहीं मारता है। डरिए मत, डंक नहीं मारेगा ये, क्योंकि आप दबाव नहीं डाल रहे हैं। दबाव डालने से ही डंक मारेगा। बिच्छू अगर डंक मार दे तो आयुर्वेद इलाज सुन लीजिए। बिच्छू अगर डंक मार दे तो आयुर्वेद इलाज, एक माचिस ले लें, दस ठो लकड़ी निकाल दे, तिल्ली, और छुरी या ब्लेड के सहारे जो जलता है फास्फोरस वो एक जगह रख दे। साफ सुथरा कागज में एक बूंद पानी डाल के अच्छी तरह टैबलेट बनाने गोल, और जहां डंक मार दिया है वहां लगा लें, जलन खत्म, बिल्कुल जलन खत्म। और नहीं तो दूसरा, जो हम लोग जाते हैं सैलून में दाढ़ी बनाने के लिए, वहां देखिएगा फिटकिरी होता है, फिटकिरी, उसको मोमबत्ती के सहारे थोड़ा गर्म कर लें और हल्का हल्का जहां डंक मार दिया वहां लगा दें, जलन खत्म। तीसरा, जो स्प्रिट, स्प्रिट जो रुई में यूज करते हैं टीटी लेने से पहले, स्प्रिट रुई में लगा करके वहां लगा दीजिए, बिल्कुल खत्म। तो हम चाहेंगे कि भाई ये बिच्छू साथियों मरा हुआ नहीं है, बिल्कुल जिंदा है। देखिए चल रहा है, देख रहे हैं ना? हाँ, देखिए, ये मत सोच लीजिए कि ये बिच्छू मरा हुआ है।
बिच्छू अगर मर जाए तो फिर वो बिच्छू का क्वालिटी खत्म हो गया, समझ लीजिए। ये बिल्कुल स्वस्थ है, चूंकि दबाव नहीं पड़ रहा, दबाव पड़ने से ही ये डंक मार देगा। तो साथियों, इंसान की फितरत कुछ ऐसी है कि जब ज़रूरत बदल जाती है तो उसके बात करने का तरीका भी बदल जाता है। साथियों, इंसान की फितरत पहचानना नामुमकिन हो गया है, क्योंकि यहाँ लोग अपनी ज़रूरतों के हिसाब से चेहरे बदलते हैं। तो साथियों, इन्हीं सब शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत। बेटी बचाइए, बेटी पढ़ाइए और नारी को सम्मान दीजिए। और गर्मी के मौसम में खास करके अपने छतों में, खेतों में, खलिहानों में एक कटोरा पानी रख दिया कीजिए और कुछ दाना डाल दीजिए, जैसे कि चावल, धान, गेहूं। बहुत सारे ऐसे भी पक्षी होते हैं जो प्यास के कारण मर जाते हैं। तो साथियों, इन्हीं सब शब्दों के साथ नशा से दूरी बना लीजिए। जो हुआ नशा का शिकार, उसका उजड़ा घर द्वार और परिवार। इन्हीं सब शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत। और एक बार हम चाहेंगे कि ये भैया फिर से पकड़ लें, ताकि इनको लगे कि नहीं भाई, हम भी लाइफ में बिच्छू पकड़ा था। ये तो हमारे शिष्य हैं, ये हमारे से शिक्षा और दीक्षा ले रहे हैं और ये हमारे गुरुदेव हैं, गुरुओं का गुरु अजय जी हैं हमारे। ये एक ऐसा इंसान है जो किसी के भी दिलों में राज करना इनका पहला पसंद होता है। तो इन्हीं सब शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।